Hello friends, welcome to Adikansha classes. आज हम इस वीडियो में 21 september के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को करेंगे, तो बिना देर करते हुए चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल होने वाला भारत का बयालीसवां स्थल कौन सा बना है? होयसला मंदिर। भारत में कर्नाटक के होयसला के पवित्र मंदिरों के समूह को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। इन मंदिरों के समूह में वेलूर का चेन्ना केशव मंदिर, जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है, हलेबिडु का होयसलेश्वर मंदिर, जो कि भगवान शंकर को समर्पित है, और सोमनाथपुरा का केशव मंदिर, जो कि भगवान कृष्ण के तीनों रूपों जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल को समर्पित है। ये तीन मंदिर शामिल हैं। यह मंदिर 2014 से यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल थे। इनका निर्माण 12वीं और 13वीं शताब्दी में होयसल राजाओं के द्वारा किया गया था। यूनेस्को के बारे में, यूनेस्को की full form the United Nations Educational Scientific and Culture Organization है। यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस की राजधानी पेरिस में है और इसके डायरेक्टर जनरल ऑड्रे अजोले हैं। हाल ही में किस राज्य की पुथारे कुलू मिठाई को जीआई टैग मिला है? आंध्र प्रदेश की। यह आंध्र प्रदेश राज्य के अत्रेयापुरम गांव में बनाई जाने वाली प्रसिद्ध मिठाई है। यहाँ पर जीआई का फुल फॉर्म ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है। जीआई टैग उन उत्पादों को दिया जाता है जिनका उत्पादन एक विशेष स्थान पर होने से वहाँ के गुण और विशेषता के कारण होता है। यह टैग किसी भी उत्पाद को 10 साल के लिए दिया जाता है। भारत में यह ministry of commerce and industry के अंतर्गत ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री द्वारा दिया जाता है। प्रसिद्ध पब्लिकेशन पेंगुइन रैंडम हाउस ने अपना स्थायी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? निहार मालवीय को। निहार मालवीय भारतीय मूल के व्यक्ति हैं। इनसे पहले पेंगुइन रैंडम हाउस के स्थायी सीईओ मार्क्स दोहले थे, तो निहार मालवीय ने अभी मार्क्स दोहले का स्थान लिया है। पेंगुइन रैंडम हाउस के बारे में, पेंगुइन रैंडम हाउस 2013 में पेंगुइन बुक्स और रैंडम हाउस के मर्जर से बना है और अब यह दुनिया का सबसे बड़े कॉमर्शियल पब्लिकेशन हाउस में से एक है। भारत में इसकी ब्रांच गुड़गांव, दिल्ली में है। इसके स्थायी सीईओ के बारे में हमने अभी पढ़ा, निहार मालवीय को अभी इसका स्थायी सीईओ बनाया गया है और इसके भारतीय ब्रांच के सीईओ गौरव श्री नागेश हैं। हाल ही में किस एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन शुरू किया है? एयर इंडिया ने। एयर इंडिया ने अपने ग्राहकों के लिए व्यक्तिगत अनुभव मतलब पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस और यात्रा में होने वाले परेशानियों को दूर करने के लिए प्रोजेक्ट अभिनंदन शुरू किया है, जिसके लिए एयर इंडिया ने specially trained service assurance officers को तैनात किया है। यह सुविधा अभी देश के 16 एयरपोर्ट में दी गई है, जिनमें अहमदाबाद, बेंगलुरु, कालीकट, चेन्नई, दिल्ली, गोवा, नागपुर, पुणे, वाराणसी, विशाखापट्टनम, गुवाहाटी, हैदराबाद, कोची, कोलकाता, लखनऊ और मुंबई शामिल हैं।
एयर इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके सीईओ कैंपबेल विल्सन ये इसके सीईओ हैं। हाल ही में देश की पहली पैरा कमांडो बनने वाली महिला सैन्य अधिकारी कौन है? पायल छावरा। पायल छावरा ये हरियाणा राज्य के जींद शहर की रहने वाली हैं। इससे पहले यह लद्दाख में आर्मी हॉस्पिटल में एक सर्जन थी। इन्होंने उत्तर प्रदेश के आगरा में पैराट्रूपर्स ट्रेनिंग स्कूल में प्रतिष्ठित मैरून बैरेट प्राप्त किया और देश की पहली पैरा कमांडो बनी। हाल ही में किस भारतीय डिजाइनर को फ्रांस के सम्मान Chevalier de la Ordre des Arts et des Lettres से सम्मानित किया गया? राहुल मिश्रा को। राहुल मिश्रा को 12 सितंबर को नई दिल्ली में फ्रांसीसी निवास पर फ्रांस के राजदूत इमैनुएल लेनेन द्वारा Chevalier de la Ordre des Arts et des Lettres से सम्मानित किया गया, जिसे इंग्लिश में Knight of the Order of Arts and Letters कहते हैं। इनसे पहले इस सम्मान से रितु कुमार, रितु बैरी, वेंडेल रॉड्रिक्स और मनीष अरोड़ा को सम्मानित किया जा चुका है। राहुल मिश्रा को यह पुरस्कार कला और डिजाइन के क्षेत्र में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए प्राप्त हुआ है और विशेष रूप से भारतीय शिल्पकला और विशेषज्ञता को ग्लोबल स्केल पर बढ़ावा देने के लिए दिया गया है। हाल ही में जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क कार्यकारी समूह की अंतिम बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? रायपुर में। यह बैठक छत्तीसगढ़ के रायपुर में 18 सितंबर से 19 सितंबर दो दिन के लिए आयोजित की गई थी। यह जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क कार्यकारी समूह की चौथी और अंतिम बैठक है। जी ट्वेंटी के बारे में, जी ट्वेंटी जिसे ग्रुप ऑफ ट्वेंटी भी कहते हैं, जिसमें 19 देश के साथ यूरोपीय यूनियन और अफ्रीकन यूनियन भी शामिल है। इस बार सन 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास थी और इस बार इसकी थीम वसुधैव कुटुंबकम थी। अब इसके बाद 2024 में जी ट्वेंटी को ब्राज़ील होस्ट करेगा। भारत में आयोजित हो रहे मोटो जी पी भारत रेस 2023 का टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? Indian Oil. Moto GP race Bharat में पहली बार आयोजित हो रहा है, जो कि ग्रेटर नोएडा के बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। यह रेस 22 सितंबर से 24 सितंबर तक आयोजित की जाएगी। इंडियन ऑयल के टाइटल स्पॉन्सर के बाद मोटो जीपी रेस का पूरा नाम Indian Oil Moto GP Bharat race हो गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने विद्यार्थियों के लिए मुख्यमंत्री नाश्ता योजना की घोषणा की है? तेलंगाना सरकार ने। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने 24 अक्टूबर से राज्य के सभी सरकारी स्कूलों, जिसमें प्राथमिक और उच्च विद्यालय भी शामिल हैं, इनमें पढ़ने वाले कक्षा एक से दस तक के सभी विद्यार्थियों के लिए सीएम ब्रेकफास्ट स्कीम शुरू करने की घोषणा की है। तेलंगाना के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। यहाँ के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ये यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ के गवर्नर तमिलिसाई सौंदरराजन ये यहाँ के गवर्नर हैं।
हाल ही में जारी नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तैंतीस प्रतिशत। अभी 19 सितंबर 2023 को नई संसद भवन की पहली बैठक में यह बिल प्रस्तुत किया गया था, जिसका नाम नारी शक्ति वंदन अधिनियम रखा गया है। इसे संसद भवन में किसने प्रस्तुत किया? इसे अर्जुन राम मेघवाल ने, जो कि कानून मंत्री हैं, इन्होंने इसे संसद भवन में पेश किया और यह इन्होंने लोकसभा के 128वें संविधान संशोधन बिल में प्रस्तुत किया है। इसमें महिलाओं के लिए लोकसभा और राज्यसभा में 33% सीट आरक्षित होने का प्रावधान है और यह जब भी लागू होगा तो शुरुआत में 15 साल के लिए लागू किया जाएगा और उसके बाद आवश्यकता पड़ने पर ज़रूरत के हिसाब से इसे आगे बढ़ाया जा सकता है, इसे एक्सटेंड किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अभी हमने 21 सितंबर के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को कंप्लीट किया। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। Daily current affairs के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली सभी वीडियोज़ आपको तुरंत ही मिल जाएं। मिलते हैं एक और वीडियो में। Have a good day. जय श्री राम।